हेलो गुद मॉनिंग स्टूडेंट्स फॉस्ट एंडर के छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे कैसे हो आप सभी अच्छे ओके मज़ा रही गर पे पढ़ना भी पढ़ रहा है है ना चलो ओके टूड़े आइल एक्स्प्लेंड यू फिफ्ट चैप्टर अड़ श्कूल क तो ये चैप्टर पूरा इसके भान उंच के आप सुपाप्व स्कूल आते हो फिर क्या करते हो फिर क्या से स्कूल में रहते हो फिर किती स्कूल में मज़ा आती है फिर जब फूटी हो तो घर जाने की भी बहँत हमको झल्दी होती इस प्लावाउन वर से थीवारी चलों our you like coming to school? What is the name of your school? You have to write it all these answers, okay? So, do you like coming to school? So, answer is this, yes, I like to coming to school. What is the name of your school? Do you know? What is the name of your school? What do you say? Sunrise Academy. Do you know the name of your class teacher? Do you know your class teacher? Do you know your name? Do you know your class teacher? Okay. Now, I start the chapter. Hello, I am Neetha. In this chapter, there is a child, like a little child, who is telling me that I am going to school, how do I feel in school? I am going to school or not. All of them tell me. So, the child is called Neetha. Hello, I am Neetha. I study in St. Paul School. Every morning, I walk to school with my friends. As we enter the school, the bell goes. Hello, my name is Neetha. I am in St. Paul School. में पढ़ती हूँ. Every morning, मतलब हर रोज सुभा में कैसे स्कूल जाती हूँ? चल के स्कूल जाती हूँ with my friends. As we enter the school, the bell goes. और जैसे ही वो स्कूल में एंटर करते हैं सब लोग, तो क्या होता है? बेल बजने लगती है. बेल बजने लगती है. बेल बजने तो सबको जल्दी-जल्दी बैग रखके अपने और प्रेयर के लिए सबको लाइन में लगना पड़ता है. है ना? मेरी जो टीचर है, क्लास टीचर कुनका नाम क्या है? मिसस प्रिया. और जब मैं क्लास में जाती हूँ, तो वो मुझे देखके स्माइल करती है. है ना? I wish her good morning. Then I sit at my desk. I keep my bag on the desk. और when you enter the class, जब आप लास में एंटर करते हूँ, अगर आपके टीचर आपके सामने खड़े होते हैं, तो you have to wish your teacher every morning. क्या बोलते हो आप लो? Good morning, ma'am. ऐसे बोलते हैं, तो वैसे ही इसने किया, नीता ने. और उसने किया किया, अपना बैग जो था, वो desk पे रखा, और अपनी चेयर पर जाकर बैड गई. Mrs. Priya brings different things to the class every day. जो उनकी class teacher थी, Mrs. Priya, वो रोज क्या करती थी, बच्चों को नहीं नहीं चीज़ें दिखा कर उनको सिखाती थी. Today, I see a fish ball on a table, और आज मैंने किया देखा कि मैम की जो टेबल थी, उस पे एक fish ball रखा हुआ था, fish ball बता है ना, fish ball में, घर में हमारे पास एक छोटा सा fish ball होता है, बड़ा सा, एक छोटा सा tank होता है काच का, उसके अंदर पानी में, fish रहती है, और वो ऐसे ऐसे घुमती है, त तो मैंने भी देखा कि उनके टेबल पर एक बड़ा सुंदर सा काच का fish ball रखा है, और उसके अंदर क्या है, fishes है उसके अंदर, और real fish is swimming round and round in it, और मैंने देखा कि छोटी सी प्यारी सी fish, ऐसे ऐसे गुल गुल उस पानी में swimming कर रही है, swimming कर रही है, swimming कर रही है, पानी में त and eat, और मैंने lunch box अपना क्या किया, कबड में रख दिया, वहाँ पर मैंने as per the instruction of teachers, तो आपको अपना lunch box or water bottle side में रख देना चाहिए, तो मैंने भी ऐसे ही किया, अपना जो lunch box था, वो cupboard में रख दिया, और I enjoy lunch time, और जब lunch time होता है, तो मुझे खाना खाना में बहुत मज़ा पर मैं अपना जो खाना है, वो अपने friends के साथ share करती हूँ, in के साथ बाते कर्ती हूँ और हम सब मिलकर खाना खाते है, आप भी ऐसा करते हो ना, जब lunch time होता है, तो हम आप लोग क्या करते हो, अच्छा अच्छा खानाuciones के साथ शेर करते हो, वा, आस तरह मेरी ममी ने शेर करती है और हमें शेरिंग भी अपने फेंज के साथ करना चाहिए है ना Tuesday is my favorite day of the week we have the art and craft class every Tuesday नीता को Tuesday का जो दिन था वो सबसे ज्यादा पसंद था क्यों? क्यों पसंद था? क्योंकि उस दिन स्कूल में art और craft का period हुआ करता था इसलिए है and she like to doing drawing, arts and craft की चीजें बनाना उसको बहुत पसंद था आप लोग को भी drawing करना पसंद देना है ना? इसी तरह से तो she like every Tuesday after class it is time to go to home और उसके बार जब class खतम हो जाती है मतलब school की छुटी होती है तो ये क्यां सा टाइम होता है? हमें घर जाना होता है after class it is time to go home I pack my bag, I say bye to my classmates I say goodbye to my teacher, I will walk home with my friends और जब class खतम हो जाती है तो मैं क्या करती हूँ? अपना backpack करती हूँ अपने friends को, जो classmate होते हैं, उनको bye-bye बोलती हूँ की bye-bye, चलो कल मिलेंगे I say goodbye to my teacher और मैं मेरी मैम को क्या बोलती हूँ? class teacher मैम को बोलती हूँ, goodbye ma'am है ना, I will back home with my friends और मैं वापस अपने friends के साथ अपने घर आ जाती हूँ आप लोग भी ऐसे ही करती हो ना रोज जब school आते हो, तो सुबह आते हो फिर school में जोई करते हो, पढ़ाई भी करते हो मस्ती भी करते हो, खाना भी खाते हो, शेरिंग भी करते हो और उसके बाद, the most important thing is this you have to wish your teachers every day say good morning, है ना, बोलते हो ना and after that, जब टाइम पूरा हो जाता है जब हमारे school की छुटी हो जाती है तो हम अपने अपने घर जले जाते हैं सब अपने friends के साथ ऐसे ही नीता ने किया, चीक है मज़ा है ना, स्टोरी सुनके there is some hard words school, S-C-H-O-O-L school फिर morning, M-O-R-N-I-N-G, morning B-E-L-L, bell C-L-A-S, class F-I-S-H, fish and the sixth number is this B-O-W-L, bowl fifth, cupboard C-U-P-B-O-A-R-D, cupboard fifth, eighth number है, swimming S-W-I-M-M-I-N-G, swimming again I repeat school, morning, bell class, fish bowl, cupboard, swimming okay now you have to write all these hard words in your notebook and learn them okay thank you student